नमस्कार जी, नमस्कार नमस्कार, आ जाइए जल्दी जुड़ जाइए दोस्तों और देख लेते हैं आज हमारे पास है जो आए हुए हैं आपके इतिहास में, मतलब इतिहास का मतलब इंग्लिश का जो इतिहास है उसके अंदर आए हुए हैं, ये ध्यान रखना। और देख लेते हैं हमारे पास क्या है गाइस, जल्दी जुड़ जाइए, आ जाइए, स्टार्ट करने का टाइम आ चुका है। गुड मॉर्निंग है सबको मेरी तरफ से, मेरी तरफ से सब लोगों को गुड मॉर्निंग है। जुड़ जाइए दोस्तों, देख लेते हैं हमारे पास आज क्या है। और साठ क्वेश्चन है, अगर आप लोग साठ क्वेश्चन कर लेंगे एक घंटे में तो मज़ा आ जाएगा, right. Now will thoroughly enjoy and I strongly believe, ठीक है, I strongly believe, ठीक है, कि आपको वो चीज़ें आनी चाहिए। कुछ उनमें से अगर मैंने पहले कराए हो तो I am not sure about it guys, क्योंकि प्रीवियस ईयर्स पहले भी डिस्कस किए गए हैं, बट मुझे नहीं लगता कि हम क्वेश्चनों को रटते हैं, तो इसलिए एक बार देखेंगे और अपना स्कोर बनाने की कोशिश करेंगे। इस तरह से मैंने बनाने की कोशिश की है ताकि आप थोड़ा सा तो बैफल्ड हों, थोड़ा सा तो कंफ्यूज हों, थोड़ा सा सारी चीज़ों को हम क्या करें, थोड़ा हौच पौच करने की कोशिश करते हैं। मतलब आपको उस हौच पौच में से अपने आंसर निकालने हैं, ये ध्यान रखिएगा, राइट। चलो आ जाते हैं। सर प्लीज जल्दी करवा दीजिएगा, ठीक है, आ जाइए जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन में आ जाओ दोस्तों, जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं। पहले क्वेश्चन में कौन सा, which of the following sentence is correct, इसमें से आ जाओ दोस्तों। अब ऐसा करो जल्दी जल्दी बता दो, आसान लगे तो बहुत अच्छी बात है, टफ लगे तो बहुत बुरी बात है, ठीक है। और जल्दी जल्दी बता दीजिए क्या इनके आंसर बन रहे हैं। बहुत स्पीड से बनाइएगा, बहुत स्पीड से चलिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। एक एक क्वेश्चन जो है वो प्रीवियस ईयर की तरफ आया हुआ क्वेश्चन है, ठीक है। तो जल्दी से स्टार्ट कर लेते हैं हम लोग कि हमारे पास ये क्या है, और रेलगाड़ी दौड़ा देंगे गाइस आज, ठीक है।
आ जाओ जी, आ जाओ। चलो देखो यार, यूरोपियन में जो होता है ना, यूरोपियन में अगर मैं बात करूं तो वो आता है आ यूरोपियन, क्योंकि यूरोपियन जो है वो कॉन्सोनेंट साउंड है, तो वो आ यूरोपियन होगा। ये वन रुपी नोट में भी आ वन रुपी नोट होगा और यहां पर भी आ यूनिट ऑफ ब्लड होगा, राइट। क्योंकि इन सब में दिख तो वाउल रहा है लेकिन कॉन्सोनेंट इनमें क्या है, इनमें कॉन्सोनेंट जो है वो साउंड है। दिखने में ये वॉल है लेकिन है ये कॉन्सोनेंट, ये ध्यान रखना। चलिए तो यहां पर एन एफ आई आर, अब देखो एफ है लेकिन ये है ना, मतलब अगर बोलूं एन एफ एफ ए से शुरू हो रहा है ना, तो ये आपका वाउल का साउंड है। कभी भी आर्टिकल लेटर पे नहीं लगते, ध्यान रखना, आर्टिकल लगते हैं साउंड के बेसिस पे, तो ये ध्यान रखिएगा, हमेशा जो है वो साउंड के बेसिस पे लगते हैं, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आ जाइए नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलिए, जल्दी जल्दी बहुत स्पीड से। ये क्लास इंपॉर्टेंट रहेगी सबके लिए, ठीक है। आप किसी भी तरीके से तैयारी कर रहे हैं, कोई भी तैयारी कर रहे हैं, उसके लिए इंपॉर्टेंट रहेगी। चलिए आ जाओ जल्दी से। 60 में यार अगर 50 क्रॉस नहीं हुआ ना तो मजा नहीं आएगा, ध्यान रख लेना। 60 क्वेश्चन में अगर 50 क्रॉस नहीं हुआ तो मजा नहीं आएगा, ये ध्यान रख लेना, है ना, क्योंकि 50 का मतलब तब जाके हम लोग तैयारी पे ले चुके हैं। चलिए बहुत सिंपल है, how well she sings जो है वो कौन सा सेंटेंस है? How well she sings जो है गाइस हमें पता लग रहा है एक्सक्लेमेटरी साइन भी है, ठीक है, और सरप्राइज वाली फीलिंग भी है, तो ये आपका है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, राइट। ये है एक्सक्लेमेटरी सेंटेंस, ये ध्यान रखिएगा। चलिए आ जाइए जल्दी से नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलते हैं। क्या है हमारे पास नेक्स्ट में, बताइए दोस्तों जल्दी से। यहां पर आपको पास्ट टेंस यूज करना है, जल्दी बताइए कौन सा है पास्ट टेंस। हाइड का पास्ट टेंस फॉर्म कौन सा है, जल्दी बता दीजिए। हाइड का पास्ट टेंस फॉर्म कौन सा है, let's be quick. In the following sentence change the verb to the past tense. She hides her face for shame. तो यहां पर पास्ट टेंस कौन सा है दोस्तों? देखिए हाइड जो है वो फर्स्ट फॉर्म है, उसकी सेकंड फॉर्म है हिड और उसकी थर्ड फॉर्म है हिडन। उसकी थर्ड फॉर्म क्या है दोस्तों? हिडन। तो हमारा आंसर क्या आएगा? हिड, राइट। तो ये वाला आंसर है हमारा सी फॉर कैट। आंसर क्या बन गया दोस्तों? सी फॉर कैट। और जल्दी जल्दी शेयर करिए, लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, राइट।
आ जाइए नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलिए, फोर्थ नंबर अब बना दीजिए दोस्तों आंसर, कौन कौन से आंसर है एनफ को बताइए। और अगर आपको एक ब्रीफ पॉज चाहिए तो उसको आप किससे डिफाइन करते हैं? आप a brief pause is sentence is marked by using, किस चीज से आप ब्रीफ पॉज को मार्क करते हैं? जल्दी स्पीड बनाइए यार, क्योंकि 60 क्वेश्चन है तो बहुत स्पीड से चलना पड़ेगा, then will be able to complete 60 questions, right. और 60 में I want everyone to cross 50 now, I want everyone to cross the benchmark of 50, that will be a very good score, I believe so. चलिए एनफ जो है देखो मैंने निकालना सिखाया हुआ है। एनफ जो है वो इंटेलिजेंट की बात कर रहा है और इंटेलिजेंट ही है। ही आपका प्रोनाउन, प्रोनाउन की क्वालिटी एडजेक्टिव और एडजेक्टिव की क्वालिटी एडवर्ब, राइट, एडजेक्टिव की क्वालिटी एडवर्ब, ओके, तो ये ध्यान रखिएगा। और जो एक ब्रीफ पॉज है गाइस, ब्रीफ पॉज आपका किससे मिलता है? वो मिलता है आपका कॉमा से। कोई मुझे ये बता सकता है पीरियड क्या होता है? पीरियड ये वर्ड क्या है, कोई बता सकता है मुझे? बताइए जल्दी, कितने लोगों को पता है पीरियड क्या होता है? इंग्लिश में ग्रामर में क्या वर्ड है ये बताइए। इंग्लिश में ग्रामर में ये क्या वर्ड है बताइए जल्दी से, बताओ जल्दी बताओ कोई। इंग्लिश में ग्रामर में क्या मीनिंग है इसका? इंग्लिश में ग्रामर में इसका मीनिंग होता है फुल स्टॉप, ठीक है, ये ध्यान रखना। अगर मैंने बोल दिया my sentence ends with a period, तो अगर मैंने बोल दिया मेरा सेंटेंस पीरियड से एंड होता है तो इसका मतलब फुल स्टॉप से एंड होता है, ध्यान रखना, that's another name for full stop, ठीक है, ये फुल स्टॉप का दूसरा नाम है। मैं ग्रामर में पूछ रहा हूं, लोग टाइम बता रहे हैं। अरे यार कुछ आंसर करते वक्त सोचो तो सही क्या बोल रहे हो। मैंने कहा पीरियड वर्ड को ग्रामर में क्या बोलते हैं और किस नाम से। आप टाइम टाइम करे जा रहे हो यार, टाइम कोई ग्रामर वर्ड है? फुल स्टॉप बोलिए, फुल स्टॉप। चलिए बढ़ चलिए आगे क्या है, जल्दी से स्पेलिंग मिस्टेक बता दीजिए, करेक्टली इनकरेक्टली ढूंढकर जल्दी से, और शेयर सब्सक्राइब लाइक करिए जल्दी।
देखो मैंने नई चीज बता दी, अगर किसी ने बोल दिया आपको कि बताओ पीरियड कहाँ कहाँ लगता है, अरे भाई आप तो बोलोगे स्कूल में लगता है, ठीक है ना। हाँ हाँ, मतलब स्कूल में मेरा था आठ पीरियड लगते थे सुबह से लेके शाम तक। चलिए, choose the word that is spelled incorrectly. इनमें से बताइए इनकरेक्ट वर्ड कौन सा है। इनमें से इनकरेक्ट वर्ड कौन सा है? नेगेटिव। नेगेटिव यहां पर इनकरेक्ट स्पेलिंग है, ये ध्यान रखना। और दूसरे में बताइए करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है, प्रिविलेज की करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है, जल्दी बता दो। एट न, सेवन नंबर की, जल्दी बी क्विक, बहुत स्पीड से दौड़ चलो दोस्तों, बहुत स्पीड से दौड़ चलो, आ जाओ। Choose the word that is spelled correctly हो गया, वहां पर इनकरेक्टली हो गया, अब आपको करेक्ट स्पेलिंग बतानी है। सेवन की कौन सी स्पेलिंग है? फंस गए सेवन में दुनिया, भ्रष्टाचार की सीमा पार कर रहे हो तुम लोग। सेवन में जो आंसर है वो है C for cat, privilege. Privilege की स्पेलिंग मतलब प्रिविलेज होता है, जैसे you guys are privilege if you are getting enough food, money and everything, है ना। अगर भगवान ने सब कुछ दे रखा है लाइफ में, so you guys are privilege, there is no discrimination, there is, है ना। सो मेरे को लगता है सेवन का जो आंसर है वो है प्रिविलेज, राइट। सेवन का आंसर है C privilege, L E D G नहीं होता। और ये जो बी फॉर बॉम्बे लगा रहे हैं वो तो एक नंबर के भ्रष्टाचारी है। चलो लगाओ नेक्स्ट वन, आ जाओ जल्दी जल्दी बताइए। ये जितनी भी है यार आई यू स्पेलिंग्स हैं तो वही बता रहा हूं मैं, ठीक है, आई यू स्पेलिंग्स है वही बता रहा हूं। जल्दी जल्दी बढ़ा दीजिए, स्प्रेड कर दीजिए और बहुत स्पीड से बढ़िए। आ जाइए जल्दी से, quick. Which which is the correct spelling, इनमें से करेक्ट स्पेलिंग कौन सी है? जिसका सही था उसको तो मिलना है डेफिनेटली महोत्सव के बाद परमवीर चक्र, शौर्य सम्मान मिलेगा आपको, गैलेंट्री अवार्ड्स दिलाऊंगा, बेफिक्र रहो। चलिए ये है स्पेलिंग आपका सी फॉर कैट। ये स्पेलिंग क्या है? C for cat. Eight number. Nine बहुत इजी है यार, नाइन मेरे को नहीं लगता किसी का गलत होगा। तो नाइन में है consumption, that is C for cat. Okay, nine में है आपका सी फॉर कैट। आ जाओ दोस्तों नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलो जल्दी से, लंबा काम करना है, ठीक है ना। जल्दी बताइए कौन सी करेक्ट स्पेलिंग्स हैं, बहुत तेजी से बताते चलिए, स्पेलिंग को इग्नोर मत करना, बहुत इंटेग्रल पार्ट होता है हमारे एग्जाम का। दो नंबर की दिखी जाती है कहीं ना कहीं।
ये ध्यान रखना, दो नंबर की दिख ही जाती है कहीं ना कहीं। मैं इसको बोलूंगा नहीं, लेकिन टेंथ का आप आंसर बताइए क्या हो सकता है। टेंथ न, सॉरी टेंथ नंबर, इलेवेंथ नंबर, जल्दी बताइए। मीनिंग ऑफ बिवुएक, टेंट होता है यार, कोई टेंट होता है, टेंट मेरे हिसाब से इसका मतलब टेंट होता है, जो टेंट गाड़ते हैं, अस्थाई टेंट, ठीक है ना, अस्थाई टेंट गाड़ते हैं, like in the army and all that, that is called bivouac, temporary camp है, है ना, ये ध्यान रखिएगा। चलिए, क्विंटेसेंस होता है किसी भी चीज का सार होता है, किसी भी चीज का असेंस होता है, है ना। तो इसका मतलब होता है एक तरीके से, मतलब किसी भी चीज की समरी या निचोड़ टाइप में बोल सकते हो। तो ये आंसर जो है ए फॉर एप्पल है, राइट। ये आंसर क्या है, ए फॉर एप्पल है। और रिदम, रिदम एक ऐसा वर्ड है गाइस जिसके अंदर कोई भी आपको क्या नहीं मिलेगा, वाउल लेटर नहीं मिलेगा। और ये इकलौता वर्ड दिखता है इंग्लिश में जिसमें बिना वाउल लेटर के आपका वर्ड बन गया रिदम, है ना, ये ध्यान रखिएगा। लेटर बोला है मैंने, ध्यान रखना, R H Y T H M, R H Y T H M, लेकिन ये तो दो दो दिख रहे हैं, आर एच नहीं आर वाई एच है तो ठीक है गाइस, हमारा सी फॉर कैट आंसर है, ये ध्यान रखिएगा इलेवन में, ठीक। चलो आ जाओ जल्दी से नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलो, और आ जाओ जरा प्रेपोजिशन में क्या कह रहे हो, प्रेपोजिशन में आप लोग क्या कह रहे हो, जल्दी आ जाओ, देख लो प्रेपोजिशन में कितना हल्ला मचा रहे हो तुम लोग, ठीक है ना। प्रेपोजिशन का तीनों क्वेश्चन सही कर दो दोस्तों जल्दी से मेरे लिए, और बहुत तेजी से सही कर दो। चलो, keep clear dash wicked boys, क्या होता है keep clear dash wicked boy? Wicked boys होते हैं बहुत ही बुरे लड़के, गंदे लड़के, ठीक है, महादुष्ट पापी, ये हो गए off. Keep clear off, clear off बोलेंगे, बी में नहीं लाइए, बारह नंबर का बी नहीं, फ्रॉम नहीं, बारह नंबर में बी और सी लगाने वाले लोग कहलाएंगे महाभ्रष्टाचारी। चलिए, दिस बुक वाज रिटर्न, अब देखो आप जब करते हैं कोई भी आपके पास इंस्ट्रूमेंट है तो वो होता है विद, तो रिटर्न विद, तो यहां पर थर्टीन में आंसर आएगा बी फॉर बॉम्बे। और आपका नेक्स्ट देख लीजिए, these observation do not conform, conform मतलब होता है अग्री करना, ठीक है, या फिर मतलब मैच करना, उस टाइप में बोल सकते हो। तो कंफर्म के साथ आएगा टू, ठीक है, तो these observation do not conform to, ये ध्यान रखना। और एक चीज ध्यान रखना, पलटी मार बहुत देखता हूं मैं यहां पर, उनको भाई मेरे को लगता है पॉलिटिक्स से आए हैं वो, यहाँ पर पलटी मार लोग बहुत है यार। यहाँ पे आंसर देखता हूँ कुछ होता है, बाद में देखता हूँ कुछ नीचे से आ जाता है। और एक दिन तो मैंने खुद देखे थे किसी के तीन क्वेश्चन तो मैंने गलत देखे और लास्ट में लिख दिया दस में से दस नंबर। मैंने कहा वाह यार, दस में से दस नंबर, तीन तो मैंने ही गलत देखे थे तुम्हारे। चलो बनाओ, आगे बनाओ दोस्तों, जल्दी से, जल्दी जल्दी बनाओ दोस्तों, जल्दी जल्दी। फिफ्टीन नंबर और sixteen number. Conform to rules and regulations होता है, ये ध्यान रखिएगा। नहीं मैंने देखा है, मैं सच बता रहा हूं, और तुम्हारे ऊपर भी किसी ना दो तीन पे तो नजर रखी हुई है मैंने, देखता हूं कितने नंबर लाते हो। साठ में से साठ बोल दिए ना, पकड़ लूंगा, वापस चैट में जाके घुस कर लेकर आऊंगा आपका कमेंट, ठीक है ना। चैट में जाऊंगा, दिखाऊंगा, स्क्रीनशॉट लूंगा, फिर बताऊंगा कि कहां से तुम साठ में से साठ ले आए। चलिए, a wise person always avail himself. Avail यार बहुत फेमस है, ये मैं बार बार बताता हूँ, ये काफी पेपरों में आया है। अवेल के साथ हमेशा ऑफ प्रेपोजिशन आती है। अवेल के साथ क्या आती है? ऑफ प्रेपोजिशन आती है, ध्यान रखिए। और बॉब कैन रन हंड्रेड मीटर, क्या लगाएंगे सिक्सटीन में? सिक्सटीन नंबर में क्या आंसर लगा रहे हो बताओ जरा देखूं। ये आएगा इन अबाउट, ये क्या है यहां पर? इन अबाउट, राइट। तो फिफ्टी सिक्सटीन नंबर में जो आंसर है वो है बी फॉर बॉम्बे। सिक्सटीन नंबर में क्या है? B for Bombay in about twenty minutes, ठीक है। चलो आओ भागो जल्दी से, भागना पड़ेगा नहीं तो फंस जाएंगे हम। अगर हम भागेंगे नहीं तो थोड़ा फंस जाएंगे दोस्तों। जल्दी जल्दी बनाइए, शेयर करिए, सब्सक्राइब करिए, लाइक करिए, ठीक है। जल्दी जल्दी बनाइए दोस्तों। अ गुड जज never jumps dash the conclusion, such remarks are certainly derogatory dash your reputation, और Indian magpie indulges dash a long flight. तीनों आंसर बनाकर देखो कि आपका क्या आंसर बन रहा है। तीनों आंसर बनाकर देखिए कि क्या आंसर बन रहा है। जल्दी से क्विक बना दीजिए दोस्तों, बहुत जरूरी काम चल रहा है ये। आतंक मचा दिया है आपने, लेकिन लाइक और सब्सक्राइब नहीं किया है आपने। चलिए आ जाओ दोस्तों, जल्दी जल्दी बता दो यार। देखो जंप टू कंक्लूजन होता है, शायद मैंने ये बहुत बार बताया, अगर आप किसी डिसीजन पे पहुंचते हो तो वो होता है jump to conclusion, jump to decision. Okay, do not jump to the decision और कंक्लूजन सो इजीली। तो यहां पर टू आ गया और डेरोगेटरी के साथ यूज होता है to. This is derogatory to my reputation. Derogatory remarks होते हैं जो एक तरीके से जब आप किसी को नीचा दिखाते हो, है ना, using such a derogatory language to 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 someone. तो किसी के लिए अगर आप बहुत डेरोगेटरी लैंग्वेज यूज करते हो तो बहुत ज्यादा आप नीची, मतलब एक तरीके से बोल सकते हो, उसको नीचा दिखाने की कोशिश करते हो, राइट। तो ये ध्यान रखिएगा, डेरोगेटरी टू। और नेक्स्ट वन देखो दोस्तों, नेक्स्ट वन में क्या आ रहा है, Indian magpie indulges, Indian magpie indulge, indulge होता है किसी चीज में चले जाना, घुस जाना, है ना। Do not indulge yourself into bad habits, और I am completely indulge into my studies. तो इंडल्ज होता है जब आप डूब जाते हैं किसी चीज को, इंजॉय कर रहे होते हैं, ठीक है ना। These days parents are more indulge into the you know the personal life rather than taking care of the childrens and all that. तो इंडल्ज उस सेंस में भी कई बार बोल देते हैं। तो यहाँ पे आएगा इंडल्ज इन, इंडल्ज के साथ क्या लगा सकते हो, इन वर्ड। ओके, चलो भागो आगे, आ जाओ 20 नंबर पे आ जाओ। कितने क्वेश्चन हो गए हैं, 20 हो गए। चलिए अभी हमने लगभग लगभग वन थर्ड पार्ट करा है। बनाइए 20 नंबर, 20 21 नंबर जल्दी जल्दी बता दो दोस्तों। 20 और 21 नंबर जल्दी जल्दी खींच दो, देख लो कितना आप बन पा रहे हैं। और अगर आप आज अच्छा कर रहे हो तो दो राय नहीं है कि आप अच्छा करने वाले हो, ठीक है, दो राय नहीं है कि आप आगे भी अच्छा करने वाले हो, राइट। चलिए, you would be ill if you dash so much, बताइए क्या आएगा। अगर आपने 20 नंबर गलत कर दिया ना तो एक बार आओ यार, चलो फिर, है ना, एक बार आओ, मिलो, मुलाकात करो कभी, है ना, देखते हैं जरा कहाँ पर अटक रही है गाड़ी, है ना, जरा देखें, है ना, क्या गड़बड़ हो रही है। 20 नंबर में पहले तो ध्यान रखना दो फ्यूचर एक साथ नहीं आते, तो ये भी कट गया और ये भी कट गया, है ना। और वो वुड लगा रहा है तो वुड का मतलब ये है कि उसने विल का पास्ट कर दिया, तो आपको भी यहां पर पास्ट फॉर्म लगानी होगी। क्या आएगा, एट। यहां पर आपको क्या फॉर्म लगानी होगी, पास्ट फॉर्म एट। तो यहां पर 20 में आएगा बी फॉर बॉम्बे। 20 में सी लगाने वालों, वुड और विल लगा के कहाँ जाओगे बता तो दो, कौन सी दुनिया में जाओगे विल और वुड लगाकर? भाई दो फ्यूचर नहीं आते एक साथ एक सेंटेंस के अंदर, राइट? हटाइए उसको, एट आएगा। चलो नेक्स्ट आ जाओ। By next June he dash his next novel. Next June तक वो अपनी नेक्स्ट नॉवल जो है वो लिख चुका होगा, तो यानी फ्यूचर में काम हो चुका होगा, तो ये होगा विल हैव रिटन। फ्यूचर में काम हो चुका होगा तो ये आएगा विल हैव रिटन। आ जाओ नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलो, बाईस नंबर और तेईस नंबर बताओ, जल्दी जल्दी बताओ। ये तो कल मैंने पेड बैच में भी कराया था क्वेश्चन, जब मैंने मैराथन ली थी। मत कराओ, जल्दी जल्दी आओ दोस्तों। My mother would never do anything that dash against her conscience. जल्दी बताओ दोस्तों, जल्दी जल्दी बताओ, लेट्स डू इट फास्ट। हाँ जी बताइए जरा, देखिए यहां पर भी वुड आया है, यहां पर भी वुड आया है, तो इसका मतलब आपको आगे पास फॉर्म देनी है। तो यहां पर क्या आ जाएगा? वेंट। यहां पर क्या आ जाएगा? ट्वेंटी टू में वेंट। और ट्वेंटी थर्ड में देखिए, ट्वेंटी थर्ड गलत होने का मतलब टोटल भ्रष्टाचार अभी भी फैला हुआ है। ट्वेंटी थर्ड का आंसर मैं देख रहा हूं, देखिए ट्वेंटी थर्ड में पहले तो ये चीज ध्यान रखिए, वेरी मोर लेटर कुछ नहीं होता, मच तो वैसे भी अनकाउंटेबल में आता है, और लिटिल मोर लेटर कुछ नहीं होता, तो वैसे ही आंसर सामने सामने क्लियर है। ट्वेंटी थर्ड में ए लगाने वालों भाई साहब कहाँ जाओगे यार। मच मोर लेटर क्या होता है? मच मोर, भाई मच अनकाउंटेबल में आता है, क्यों आप कह रहे हो? मैनी मोर लेटर्स तो समझ आता, मच मोर लेटर लगाकर क्या करके रहोगे यार, ऐसा क्यों करते हो? ये आएगा एनी मोर लेटर, आंसर क्या आएगा? एनी मोर लेटर, राइट, ध्यान रखिएगा। चलिए Any more letter, right. चलिए ट्वेंटी थर्ड नंबर में एनी आएगा दोस्तों, ये ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ते जाइए आगे, सेशन को बढ़ाते जाइए, स्प्रेड करते जाइए जल्दी से। Keeping a very close eye on your comments guys. Twenty third को एक्सप्लेन कर दो। अरे भाई और तीनों तो आ ही नहीं सकते, मच मोर लेटर हो नहीं सकता, लिटिल मोर लेटर कहां से लिटिल मोर लेटर करोगे, ठीक है ना, और वेरी मोर लेटर भी कुछ नहीं होता, ठीक है, तो वैसे ही गड़बड़ है वो तो। कोई नहीं, कोई दिक्कत नहीं। परमवीर चक्र ऐसे नहीं मिलता, इतनी छोटी छोटी बातों पे परमवीर चक्र नहीं। जब तक आप कोई महा ब्लंडर नहीं करोगे तब तक कैसे परमवीर चक्र मिलेगा। कुछ करके दिखाओ ऐसी ब्लंडर कि सीधा आप ऐसे नोटिस में आ जाओ, प्रधानमंत्री बुलाए किसी दिन आपको सात लोक कल्याण मार्ग पे कि इतनी भारी गलती कैसे करते हो, जरा बताओ तो सही। चलिए जल्दी जल्दी बता दीजिए दोस्तों, जल्दी जल्दी बता दो यार, whose car has been stolen कौन सा है ये, जल्दी बताइए। जिन लोगों ने क्लॉजेस पढ़ रखे हैं सिर्फ वही वही आंसर दे पाएंगे इनको। जिन लोगों ने क्लॉजेस को डीप में पढ़ा हुआ है। देखो यार दोस्तों, सीधी सी बात है, यहां पर ये वर्ब है, स्टिल रिमेन्स, है ना, तो इस वर्ब का कोई सब्जेक्ट भी होगा, और वो सब्जेक्ट कहाँ है, वो क्लॉज है ये पूरे का पूरा, और ये पूरे का पूरा सबऑर्डिनेट क्लॉज है, और सबऑर्डिनेट क्लॉज जब सब्जेक्ट बन के आए तो वो कहलाता है नाउन क्लॉज। सब्जेक्ट जब क्लॉज बन के आए तो वो कहलाता है नाउन क्लॉज। तो ये जो है हमारा क्या है दोस्तों, ये है हमारा नाउन क्लॉज, ठीक है, ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट वन देखिए, farmer depends on water which will be available only during the monsoon. KVS के 2017 में आया हुआ क्वेश्चन है। चलिए तो देखिए, पहले तो बताइए विच विल बी अवेलेबल, क्या अवेलेबल होगा, वाटर अवेलेबल होगा। तो यानी ये जो पूरे का पूरा क्लॉज है ये बात कर रहा है वाटर वर्ड की, है ना, और वाटर वर्ड यहां पर क्या है, नाउन। तो बताओ नाउन की क्वालिटी या नाउन की बात कौन करता है, वो करता है एडजेक्टिव क्लॉज। एडजेक्टिव क्लॉज को कुछ हद तक रिलेटिव क्लॉज भी बोला जाता है। एडजेक्टिव क्लॉज को कुछ हद तक रिलेटिव क्लॉज भी काउंट किया जाता है, ये ध्यान रखना। तो ये आपका जो है ये आ गया एडजेक्टिव क्लॉज, ठीक। चलिए आ जाइए 26 नंबर की तरफ भाग चलिए। वो कह रहा है teacher told the student that their result was quite good. अब पहले तो ये ध्यान रखना दैट आने से आपके सबॉर्डिनेट क्लॉज आते हैं, तो ये वाला जो है आपका ये एक सबॉर्डिनेट क्लॉज है। अब लेकिन ये करने क्या आया है, देखो अगर मानो मैं इसको हटा दूं थोड़ी देर, आप बोलो the teacher told the student, अगर मैं थोड़ी देर आगे का हटा दूं तो आपका, मैंने बोला टीचर ने स्टूडेंट को बताया, तो आप मुझसे पूछोगे यार क्या बताया, आप पूछोगे क्या बताया। तो जब आपकी वर्ब का आंसर क्या हो, मतलब आपकी वर्ब को क्या सप्लाई किया गया, क्या मतलब, मतलब हिंदी में क्या, क्या मतलब वो नहीं, क्या का मीनिंग बताओ। कई लोग पूछते हैं ना व्हाट का मीनिंग बताओ, तो हम बोलते हैं क्या, हाँ वही तो पूछ रहा हूं क्या। व्हाट का मीनिंग आज तक नहीं पता लगा लोगों को। किसी से आप पूछ लोगे व्हाट का मीनिंग बताओ क्या, तो वो क्या क्या करते रहेंगे। हाँ, लेकिन अगर मैं बोलूं आप अपनी वर्ब से कोई क्वेश्चन पूछे और आपका आंसर क्या का जवाब हो, तो वो आपका होता है ऑब्जेक्ट, राइट। तो teacher told the student, teacher ने स्टूडेंट को बताया, क्या बताया कि भाई उनका रिजल्ट बहुत अच्छा था। तो यानी ये वर्ब को एक क्या के रूप में ऑब्जेक्ट सप्लाई कर रहा है, और जो ऑब्जेक्ट सप्लाई करता है ऑब्जेक्ट में भी आते हैं नाउन क्लॉज। ऑब्जेक्ट में भी क्या आते हैं दोस्तों, नाउन क्लॉज, ये ध्यान रखिएगा, राइट। तो यहां पर क्या आएगा, ये आएगा आपका नाउन क्लॉज। चलिए दोस्तों बढ़ चलते हैं हम लोग आगे की तरफ। टॉम एंड जेरी के ऊपर है एक, टॉम एंड जेरी को आप जानते होंगे, बहुत अच्छे कैरेक्टर्स है कार्टून में। चलिए अगर मैं बोलूं Tom and Jerry gave a big argument every summer over where they should spend their summer vacation, बना दीजिए ये कौन सा सेंटेंस है, ये कौन सा सेंटेंस है, ये ध्यान बता दीजिए जल्दी से। 27 number, Tom and Jerry gave a big argument every summer over where they should spend their summer vacation. Tom and Jerry तो बचपन से देखते आए हैं यार, वही बड़े नहीं हो रहे, हम कितने बड़े हो गए। टॉम एंड जेरी अभी तक बड़े नहीं हुए, हम बड़े हो गए, देखो कितने, है ना। हम बच्चे थे, टॉम एंड जेरी भी बच्चे थे, हम बड़े हो गए, वो बड़े नहीं हुए।
चलिए तो ये देखिए यहाँ पर तो एक हो गया ये वाला आ, और एक ये है, ये सबॉर्डिनेट है वेयर से जुड़ने पर, तो यानी एक सबॉर्डिनेट है एक प्रिंसिपल है। मैं इसको कॉम्प्लेक्स लगा दूं यार, कहीं दिख रहा हो तो, है ना। 27 जो है वो है B for Bombay complex sentence, है ना। 27 जो है वो है B for Bombay complex sentence. आगे बढ़ जाओ जल्दी से, ट्रांजिटिव वर्ब बता दो। ट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब्स होती हैं गाइस, ट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब्स होती हैं जिनके पास ऑब्जेक्ट होता है। ट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब होती है जिनके पास ऑब्जेक्ट होता है, ठीक है। तो इनमें से देखिए कि किनके पास ऑब्जेक्ट है। ट्रांजिटिव वर्ब वो वर्ब्स होती हैं जिनके पास ऑब्जेक्ट होता है, तो इसमें से कौन सी ऐसी वर्ब है जिसके पास ऑब्जेक्ट है? जल्दी बताइए, इनमें से कौन सी ऐसी वर्ब है जिसके पास ऑब्जेक्ट है? जल्दी जल्दी बता दीजिए। देखिए जिसका पैसिव वॉइस बन जाता है उसके पास ऑब्जेक्ट होता है, इसको हम बोलते हैं सकर्मक क्रिया, ठीक है। जिसके पास ऑब्जेक्ट होता है वो आपका पैसिव वॉइस भी बन जाता है उसका। तो मैं जाऊंगा इसमें सी फॉर कैट में, क्योंकि consider the matter, the matter was considered, है ना। यानी आप एक ही लाइन है जिसका पैसिव वॉइस बना पाएंगे। We consider the matter very important, the matter was considered very important. और बाकी किसी का आप पैसिव वॉइस नहीं बना पाएंगे, और बाकी किसी में भी ऐसा वर्ड नहीं है जो वर्ब का एक्शन झेल रहा हो, जो एज एन ऑब्जेक्ट सप्लाई हो, राइट। ये ध्यान रखिएगा। चलिए आ जाइए नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलिए, और देखिए 29 में कौन सी है ट्रांजिटिव वर्ब, जल्दी जल्दी बताइए। चारों क्वेश्चन पेपरों में आ चुके हैं पहले, all four question were part of you know like your the previous year papers. चलिए, he painted the car green, Mister Sampath went abroad, Ram Raman looks genius, they are our neighbours. इसमें से अगर मैं देखूं कौन सी है ट्रांजिटिव वर्ब, और मैं मानता हूं अगर बहुत ज्यादा समझना आता हो तो पैसिव वॉइस बन जाए, बट दिक्कत यह भी है कि कई लोग घर से भी पैसिव वॉइस बना लेते हैं, है ना। जैसे मैं हमेशा बताता हूं, मैं एक लिखता हूं, आ, क्या कहते हैं, birds fly in the air, मैं कहता हूं इसका पैसिव वॉइस बनाओ, तो लोग कहते हैं लो बना दिया हमने, air is flown in the bird.
भाई साहब मैंने कहा इस पर तो नोबल पुरस्कार भी छोटा पड़ जाएगा आपको, अगर आपने bird flies in the air का air is flown in the bird बना दिया तो नोबल पुरस्कार भी छोटा पुरस्कार है उस पर्सन के लिए। तो उसको तो मुझे लगता है एक नया पुरस्कार बनाना पड़ेगा और पूरा वर्ल्ड सम्मानित करेगा उसे, है ना। और लोग बना देते हैं गाइस, कई लोगों को सिखाया ही ऐसे जाता है passive voice, birds fly in the air, बस आगे जो दिखे उसको पीछे ले आओ बस, बाकी तो दुनिया गई भाड़ में, बाकी सारी दुनिया बेकार है, बस एक्टिव पैसिव में आगे पीछे कर दो, हो गया, संसार का सबसे बड़ा काम कर दिया फिर आपने, है ना। ठीक है, ये ध्यान रखना। तो कई बार लोग ऐसे भी करते हैं। मेरा कहने का मतलब पैसिव वॉइस का मतलब ये नहीं है abroad is went by mister Sampat, genius is looked by mister Raman, है ना, और आर नेबर इज आर दे, मेरे से तो बन भी नहीं रहा है यार, ठीक है ना। तो अगर मैं बोलूं तो ये थोड़ा सा फंस जाएगा आदमी, ठीक। तो यहां पर जो है गाइस, यहां पर सिर्फ जो है ही पेंटेड द कार ग्रीन जो है ना, the car was painted green बन सकता है, बाकी तीनों का कोई पैसिव वॉइस नहीं बन रहा, राइट। तो यहां पर जो मेरे पास ट्रांजिटिव वर्ब है वो सिर्फ इसके अंदर है, ये ध्यान रखिएगा, राइट। सो मेरे पास जो ट्रांजिटिव वर्ब है वो सिर्फ और सिर्फ किस में है, ए फॉर एप्पल में। चलो दोस्तों आ जाओ। हाँ, इन्होंने वो दो मिनट वाली अंग्रेजी सीखी है, सही कह रहे हो। हिंदी से इंग्लिश बनाना सीखे और पांच दिन की क्लास लेकर सीखे इंग्लिश, तो फिर तो ऐसा ही भ्रष्टाचार फैलेगा और क्या। चलो बनाओ, दूसरी बनाओ ट्रांजिटिव। अब जल्दी खींचते हैं यार, थोड़ा सा बीस मिनट रह गए, क्वेश्चन हमारे पास तीस रह गए। चलो भाई, ट्रांजिटिव अब कौन सी है? The some ant fight very fiercely, the ant fought the wasp. मुझे लगता है हमारा जो सही है वो है आपका B for Bombay, the wasp you know were fought with the ants. तो यहां पर अगर मैं देखूं तो यहां पर बी फॉर बॉम्बे सही है। आइए दोस्तों थर्टी वन, थोड़ा सा स्पीड से चलाना पड़ेगा क्योंकि बीस मिनट रह गए हैं। जल्दी से नाम बता दीजिए दोनों के, पार्टिंग क्या है, नीदर क्या है, दोनों के नाम बता दीजिए, पार्टिंग क्या है और नीदर क्या है, बहुत तेजी से बताइए। चलिए let's be very quick. Parting is always painful और neither of the accusation is true. जल्दी बता दीजिए क्या है आंसर।
देखो पार्टिंग जो है ये वर्ब से पहले आया है, है ना, इसका मतलब ये सब्जेक्ट है, और अगर सब्जेक्ट में कोई आईएनजी आ जाए तो वो नाउन के टाइप में होता है, और आईएनजी वाला जो नाउन होता है उसे हम जेरंड बोलते हैं इंग्लिश में, ये ध्यान रखना। आईएनजी वाला जो नाउन होता है उसको हम जेरंड बोलते हैं। और neither of the acquisition, accusations में से, ठीक है, कोई भी accusation, neither of the accusation is true, तो ये हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है। <coughs> ये हमारा क्या है दोस्तों, ये हमारा डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़िए आगे, 33 नंबर, इसमें से बताइए सिंपल सेंटेंस कौन सा है। इसमें से सिंपल सेंटेंस कौन सा है? लोग बहुत कंफ्यूज हुए थे इसमें पेपर में, लोग बहुत ज्यादा कंफ्यूज हो गए थे इसमें पेपर में कि कौन सा आंसर लगाया जाए, बट मुझे लगता है एक तो सिंपल दिख ही रहा है, है ना, और एक कॉम्प्लेक्स दिख ही रहा है। तो गाइस सीधी सी बात है, एक कॉम्प्लेक्स और एक सिंपल का मतलब यह कि सारे तो हो नहीं सकते सिंपल, ठीक है ना। पहले वाला तो कॉम्प्लेक्स है क्योंकि वेदर आ गया, इसका मतलब, और ये गारंटीड सिंपल है, ये गारंटीड सिंपल है, तो फिर इसका मतलब ये सिंपल नहीं होंगे फिर, है ना। तो हमारा आंसर जो बनेगा वो लॉजिकली है क्या, बी फॉर बॉम्बे। 33 में, अच्छा ये बी है, ध्यान रखना यार ये, ठीक है, ये बी है, ये सी है और ये डी है, नहीं तो अभी भी लोग पलटी मारेंगे, सर जो आपके वाला बी था ना, मेरे वाला वो सी था, है ना, ये ध्यान रखना। हाँ तो ये ध्यान रखना, इसकी नंबरिंग गड़बड़ हुई है, आपका आंसर अगर बी फॉर बॉम्बे था तो ही सही है, यानी Ram defeated Ravana the king of Lanka is the right sentence. Okay, ये हमारा सिंपल सेंटेंस है। चलो आओ बढ़ो, आगे बढ़ो जल्दी से, इसमें बताओ कौन सा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, बहुत स्पीड से बढ़ाइए दोस्तों। इसमें हमारा कौन सा कॉम्प्लेक्स सेंटेंस है, जल्दी जल्दी बता दो यार, बहुत जरूरी क्वेश्चंस हो रहे हैं ये अब आपके। एज वेल एज और येट आपका कॉम्प्लेक्स की तरफ ले जाता है, एज सॉरी कंपाउंड की तरफ। एज वेल एज और येट जो है वो आपके कंपाउंड सेंटेंस को ले जाते हैं, ये ध्यान रखना। चलिए बनाइए, जल्दी जल्दी बनाइए यार, स्प्रेड करिए जल्दी से, आगे बढ़िए। हाँ जी देखिए, नाइदर के साथ नॉर जो है वो आपका कंपाउंड बनाता है, ठीक है, नाइदर के साथ नॉर जो है वो कंपाउंड बनाता है, बट से जुड़ने पर भी कंपाउंड होता है, है ना।
बट जो है फैन बॉयज का पार्ट है, ये भी कंपाउंड बन जाएगा। कंपाउंड सेंटेंस जानते होंगे हल्का फुल्का हम लोग, दो या दो से ज्यादा प्रिंसिपल चाहिए। और हैविंग प्लस थर्ड जो है ये फ्रेज होता है, इसको आप किसी भी क्लॉज में काउंट नहीं करते, तो इसका मतलब इसमें एक ही क्लॉज है, तो ये आपका बनेगा सिंपल सेंटेंस, ठीक है। और दैट से जुड़ने पर आपका बनता है सबॉर्डिनेट, और बाकी ये है आप, सॉरी, सो that से जुड़ने पर ये बन गया सबॉर्डिनेट और ये है प्रिंसिपल, तो प्रिंसिपल प्लस सबॉर्डिनेट ये आपका बन गया कॉम्प्लेक्स। ये आपका कौन सा सेंटेंस बन गया? कॉम्प्लेक्स सेंटेंस, राइट, ये ध्यान रखिएगा। तो हमारा आंसर बना डी फॉर दिल्ली। हमारा आंसर क्या बना दोस्तों? डी फॉर दिल्ली, ठीक है। चलो बढ़ जाओ आगे जल्दी से, क्या है अभी बहुत सरप्राइज बाकी है, ध्यान रखना, 36 तक आए हैं, बहुत सरप्राइज बाकी है, जल्दी जल्दी करो। चलो, he is in debt, in debt के लिए कौन सा वर्ड लगाएँगे गाइस? इन डेट के लिए वर्ड लगाएँगे to, he is in debt to, तो इन डेट्स के साथ क्या आ जाएगा? टू आ जाएगा। और measure yourself dash your equals and learn from frequent competition, measure yourself dash your equal और लर्न फ्रॉम फ्रीक्वेंट कंपटीशन। आपको अपने, अब देखो यहां पर लोगों ने ना पेपर में क्या करा था, विद लगाया था, जबकि आप जब मेजर करोगे तो अपने इक्वल्स जो है, यानी आप अपने, जैसे यहां पर 800-900 लोग देख रहे हैं, तो ये देखो कि बाकी लोगों की परफॉर्मेंस क्या आ रही है। अगर आप अपने को और आप बाकी लोगों से जब चेक करते हो तो आप उनके अगेंस्ट चेक करते हो, ठीक है ना। तो यहां पर आंसर जो बनेगा वो बनेगा against. Measure yourself against your equal. Against क्यों बोला? क्योंकि जब आप मेजर कर रहे हो तो आप उनके अगेंस्ट अपनी परफॉर्मेंस चेक कर रहे हो, ये ध्यान रखना, राइट। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़िए, जरा थोड़ा स्पीड से खींचना पड़ेगा। जल्दी बनाइए दोस्तों, खींच दीजिए, स्प्रेड कर दीजिए, लाइक कर दीजिए, फैला दीजिए, ठीक है। 12 मिनट बने हैं और हमारे पास क्वेश्चन है, तो फिर हम आज 50 पे एंड करना पड़ेगा guys. You are talking too fast, I can't dash with you, क्या आ जाएगा? I can't keep up with you. Keep up मतलब होता है कि भैया मैं आपके बराबर मैच नहीं कर सकता, ठीक है। और 38 नंबर में क्या लगाएँगे? His behaviour dash the comment that he is an eccentric. तो गाइस देखो, बियर इन गिव्स, गिव इन तो होता है सरेंडर कर देना, ब्रेक ऑफ अलग सेंस में आता है, ये आएगा बियर्स आउट। बियर्स आउट का मतलब होता है सब्सटेंशिएट करना, यानी किसी भी बात को एक तरीके से मजबूती से बोलना टाइप में, पक्का करना, सब्सटेंशिएट करने टाइप में बोल सकते हो, राइट, ये ध्यान रखिएगा।
चलिए तो यहाँ बियर्स आउट आ गया 38 नंबर में। नेक्स्ट की तरफ भाग चलिए और आ जाइए, क्या है नेक्स्ट वन, करेक्ट स्पेलिंग। चलिए अच्छी बात है, दो करेक्ट स्पेलिंग और बताओ दोस्तों जल्दी से, दो करेक्ट स्पेलिंग जल्दी से बताओ, 30 सेकंड दे पाऊंगा बस। इसमें देखो वर्ड भी बहुत अच्छे हैं, बहुत प्यारे वर्ड्स हैं, अगर किसी को वोकैबुलरी पॉइंट ऑफ व्यू से भी जानना है तो इसमें बहुत अच्छे वर्ड्स हैं यार। 39 और 40 में जल्दी से 10 सेकंड्स मो। क्या कर दिया मैंने, 37 में कुछ गड़बड़ कर दी क्या? अरे कीप अप विद है यार, है ना, कीप अप विद यू, ठीक। ये सी है दोस्तों, ये ध्यान रखना यार, है ना, ये सी है, वो, अ, बी फॉर बॉम्बे नहीं है, ठीक, मैंने करेक्ट कर दिया। चलो ये देखो यहां पर जो स्पेलिंग सही है वो है होम्योस्टेटिस, और यहां पर जो सही है वो है इम्परमिएबल, ठीक है, होम्योस्टेटिस और इम्परमिएबल। हीडियस की स्पेलिंग देखो ये मैंने कर दी, हीडियस ये है। इमिनेंट की स्पेलिंग आपकी ये है, इमिनेंट, ठीक है, एन ई एन टी। और इग्नोमिनी, कलंक, दाग, उसकी स्पेलिंग ये है, इग्नोमिनी, ठीक है। और यहां पर इम्परमिएबल है, ये क्वाइसेंट होगा, ये रेमिफिकेशन होगा, वो स्लिपसॉर्ड होगा, राइट, तो ये ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़िए, आइए जल्दी से देखते हैं जरा कितने लोगों की वोकैबुलरी अच्छी है, कितने लोगों की वोकैबुलरी अच्छी है देख लीजिए। अपैल्ड क्या होता है? अपैल्ड, मेरी क्लास जो होती है वो लाइव होती है रोज 8 बजे, ठीक है, Monday to Saturday in the morning I have class at 8 A M in the morning. चलिए देखिए, अपैल्ड का मतलब होता है I am appalled to see the condition of women in Afghanistan, they are they are being behaved like an, you know, अगर मैं बोलूं they are they are put behind the bar and they are you know like facing such a brutality of the human being that you know very very difficult to digest that kind of situation. I am completely appalled to see that kind of situation in Afghanistan. तो अपैल्ड का मतलब होता है शॉक हो जाना, लेकिन बैड वे में, है ना।
शौक हो जाना बैड वे में। और order, you should maintain the order for English language. मैं बार बार बोलता हूं यार, ये आर्डर ही है जो आपको नेक्स्ट लेवल पे ले जाएगा। एक सितंबर से जुड़िए मेरे साथ, let's maintain that ardour, yen you know the craving for the language and see the improvement in your overall skills of the language. ठीक है, बहुत ही हाई लेवल पे इंग्लिश करेंगे गोइंग फॉरवर्ड गाइस। ओके, और मैं बार बार बोलता हूं कर लो यार, अच्छा लाइफ में बहुत काम आने वाली है, है ना। डोंट बी एडमेंट कि नहीं मैं तो नहीं करूंगा और सिर्फ एग्जाम के लिए करूंगा, लाइफ में बहुत काम आनी है, ध्यान रखिएगा। चलिए, तो अगर मैं बोलूँ तो गाइज आर्डर मेंटेन रखिए, एक पैशन होना चाहिए अंदर। और टायरनी देखिए, है ना, दीस तालिबानी की टायरनी देखिए गाइस, कितनी ब्रुटैलिटी, लोगों को मार रहे हैं, अभी बॉम्ब ब्लास्ट भी हो गया वहां पे। तो I am really appalled to see the tyranny of these you know goons you can say, और these uneducated people who want to run the country with their own style, है ना। उनको नहीं पता 2021 है भाई, है ना, और जमाना जी रहे हैं 1400 ईस्वी वाला वो। तो अगर बोलूँ तो टायरनी दिखा रहे हैं, टायरनी मतलब होता है ऑटोक्रेट, यानी तानाशाही, राइट। चलिए आ जाइए नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलिए दोस्तों, जल्दी से बनाइए। ये भी सिनोनिम्स ही मार्क करने हैं आपको गाइस, सिनोनिम्स ही मार्क करने हैं, ध्यान रखिएगा। इंसाइट, जैपर्डाइज, रिपील और वेरी, सिनोनिम्स मार्क करिए बहुत स्पीड से। चलिए लेट्स डू इट फास्ट यार, सिनोनिम मार्क करिए स्पीड से और लेट्स डू इट फास्ट। हाँ जी, इंसाइट मतलब होता है किसी को भड़काना, प्रवोक करना। इंसाइट का मतलब होता है किसी को भड़ा भड़काना, प्रवोक करना, इंसाइटिंग वायलेंस। अच्छा, जैपर्डाइज मतलब होता है जब आप किसी चीज को मुसीबत में डाल दे, या फिर मैंने बोला ना लॉट ऑफ पीपल्स नहीं, lot of no career has been jeopardise just because of the corona virus. बहुत से करियर जो है वो जैपर्डाइज हो गए। जैपर्डाइज वैसे होता है किसी चीज को संशय में डाल देना, मुसीबत में डाल देना, ठीक है, पैरल जिसको बोलते हैं। बट यहाँ पर अगर मैं बोलूंगा तो सिक्योर्ड, जॉय और जस्ट तो हो नहीं सकता, यहाँ पे एक ही ऑप्शन बन सकता है, वेंचर, राइट। यहाँ पे क्या ऑप्शन बन सकते हैं दोस्तों, वेंचर। नेक्स्ट पे आ जाइए दोस्तों, नेक्स्ट देख लेते हैं। रिपील करना, बार बार कर चुका हूं ये, लॉ को रिपील कर दिया गया है, यानी उसको क्या कर दिया है दोस्तों, अगर कोई भी लॉ रिपील कर दिया गया है तो बताइए क्या हुआ है वो, है ना। अगर कोई लॉ रिपील कर दिया गया है तो वो खत्म कर दिया गया है, यानी उसको वापस ले लिया गया है, विड्रू कर लिया गया है, राइट। चलिए, a very, you must be wary before you rely on someone, you believe on, believe in someone, ठीक है। And I believe you take your life decision, please make sure you, uh, like you are quite wary in taking those decision. Wary का मतलब होता है कोई भी बंदा जब बहुत कॉशियस हो, बहुत सावधान हो, तो यहां पे आंसर क्या आ सकता है गाइस? जिंजरली। मैं कहूंगा यार you need to do this thing gingerly. बड़ा प्यारा वर्ड है यार जिंजरली, लोगों को लगेगा अदरक से रिलेटेड है, लेकिन दिक्कत हो जाएगी फिर, है ना। अगर ये जिंजर से बना दिया तो जिंजरली निकल आएगा फिर, है ना। मैंने बोला यार he is taking care of the no new born baby gingerly, वो न्यू बॉर्न बेबी को बहुत जिंजरली टेक केयर कर रही है, यानी बहुत ध्यान से, बहुत कॉशियसली। न्यू बॉर्न बेबी का बहुत ध्यान रखना पड़ता है गाइस। तो he is taking care of the new born baby और he is taking care, she is taking care of the new born baby gingerly, बहुत सावधानी से ध्यान रखना, राइट। चलिए दोस्तों आ जाते हैं, जल्दी शुरू कर लेते हैं, थोड़ा सा रह गया है, ठीक, थोड़ा सा रह गया है। हाँ जी आ जाओ, 60 पूरा कर लेंगे। अभी मेरे 50 मिनट्स ही हुए हैं, तो 10 मिनट मेरे पास ओवर है दोस्तों, ठीक है। चलिए 48, I was obliged to do so. 48 minute, sorry 48 minute कह रहा हूं, 48 answer, I was obliged to do so, बताइए क्या आएगा। 48, यार ऑब्लाइज का ऑब्लाइज्ड ही करो ना। वाज वर को, वाज वर सेकंड को आप किस में चेंज करते हो? वॉज वर थर्ड को पैसिव वॉइस बनाते हुए we to में चेंज करते हो, तो we to आपको यहां मिल रहा है सिर्फ बी फॉर बॉम्बे में, circumstances obliged me to do so, ठीक है, circumstances obliged me to do so. चलिए गाइस जल्दी से जल्दी स्प्रेड कर दीजिए यार सेशन को। आ जाओ नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलो। 49 number, she was handed a cheque. अब दोस्तों ये मैंने क्लास में भी कराया था, वहां पे मैंने ही, she was handed a cheque. अब गाइस या तो इसको लगाइए समवन, या फिर अगर आपके पास समवन नहीं है तो यहां पर देखिए क्या है। बस एक चीज याद रखना, ये जितने भी लोग भाई साहब 49 को तो जल्दी से करेंगे रेणु गौर, देखेंगे यार, है ना। चलो आ, आ जाओ। देखो वॉज वर, अगर आपके पास थर्ड आ गया, वॉज वर थर्ड, तो इसका आंसर है वर्ब की second form. Was were third का आंसर है वर्ब की सेकंड फॉर्म, राइट। तो यहां पर आंसर आ जाएगा वर्ब की सेकंड फॉर्म, और ये आंसर मेरा बनेगा he handed her a cheque. यहां पर आंसर क्या बनेगा 49 का सी। चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलिए, जल्दी से बताइए ये क्वेश्चन टैग क्या बनेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट यार, क्वेश्चन टैग बहुत इंपॉर्टेंट है, ये ध्यान रखिएगा। चलिए बढ़ाइए बढ़ाइए, जल्दी से आगे करिए। Nobody came to the party, he never says a word. ये क्वेश्चन टैग हमारे पेपरों में आए हुए थे। Nobody came to the party और he never says a word. जल्दी बताइए दोस्तों। 50, देखो नोबडी का जो वो होता है सब्जेक्ट वो दे होता है, लेकिन नोबडी नेगेटिव है और केम का नेगेटिव होता है did not, तो हमारा आंसर बना did they. क्या आंसर बना है गाइस हमारा? Did they, right. और he never says a word, he never says a word. अब नेवर भी नेगेटिव है तो इसका मतलब पॉजिटिव बनेगा, लेकिन वर्ब पे बनता है क्वेश्चन टैग, तो सेज का नेगेटिव हो गया डस, डज not होता है, लेकिन फिलहाल मैं क्योंकि नेगेटिव ऑलरेडी है तो डज ले रहा हूं, और यहां पर आ गया ही, तो हमारा जो आंसर बनेगा 51 का वो बनेगा ए फॉर एप्पल। जो हमारा आंसर बन रहा है 51 का वो क्या बन रहा है दोस्तों? A for apple. चलिए नेक्स्ट की तरफ बढ़ चलिए दोस्तों, 52 नंबर। 52 नंबर में क्या कह रहा है? I need not get up early, I need not get up early tomorrow. इसका बनाइए और हैव सम मोर राइस, दोनों का क्वेश्चन टैग बनाइए जल्दी से, और 60 कंप्लीट कर लेते हैं यार, जल्दी जल्दी कर लेते हैं, है ना। Let's do it fast. I need not get up early tomorrow. देखो नीड नॉट है तो नीड नॉट का ही बनाइए नेगेटिव। यहां पर आंसर जो आ जाएगा वो आ जाएगा नीड आई। यहां पर 51 में 52 में आंसर क्या आ जाएगा? नीड आई। और have some more rice, have some more rice, ये क्या आंसर आ जाएगा guys? Have some more rice में क्या आंसर आ जाएगा गाइस? देखिए आपको बोल रहा है थोड़े चावल खा लो, है ना, तो सीधी सी बात है यार, वो बोलेगा खा लोगे क्या, तो यहाँ पे आंसर बनेगा will you. Fifty third का आंसर क्या है दोस्तों? Will you, ध्यान रखिएगा, राइट। चलिए ले चलते हैं नेक्स्ट की तरफ बहुत स्पीड से। 54 बना दीजिए यार, ये तो वोकैब है, इसको तो बहुत जल्दी निपटा सकते हैं हम।
ठीक है, इसको तो हम बहुत जल्दी निपटा सकते हैं। बैशफुल का सिनोनिम ईगर, अप्रेज, एडमोनिश, जल्दी बता दीजिए। आपको मैं दे रहा हूं इसके लिए सिर्फ और सिर्फ थर्टी टू थर्टी फाइव सेकेंड या फोर्टी सेकेंड्स। चलिए गाइस लगा दीजिए, फोर्टी सेकेंड्स आपको मिल रहे हैं। बैशफुल क्या है, ईगर क्या है, अप्रेस क्या है, एडमोनिश क्या है। अब अप्रेस को ना बहुत लोगों ने गलत समझा था, पीआरटी वाला जो एग्जाम हुआ था, ईगर भी आया था, अप्रेस भी आया था पीआरटी वाले में, ठीक है। चलिए बैशफुल, मतलब how can you be so bashful being a teacher यार। आप अगर टीचर हैं तो मैं नहीं कह रहा आपको बहुत ज्यादा टॉकेटिव होना है, बहुत ज्यादा उछल उछल के, मैंने देखा है यार बहुत उछल उछल के पढ़ा रहे हैं आजकल लोग फैकल्टी यूट्यूब पे, पता नहीं क्यों। इतना उछलना नहीं चाहिए यार, एक फैकल्टी की एक डिग्निटी है, है ना, वो मेंटेन होनी चाहिए। बट यूट्यूब ने कहीं ना कहीं वो डिग्निटी लूज की है, वो मेंटेन रहनी चाहिए ना। Faculty should behave like a faculty. चलिए तो अगर मैं बोलूं बैशफुल, बैशफुल नेचर क्या होता है? बहुत ही शर्मीला। But I don't do not expect you guys to be bashful in your life, ठीक है। बैशफुल क्या हो गया? शाय, है ना। बैशफुल क्या हो गया? शाय। चलिए ईगर मतलब होता है गाइस बहुत जब आप किसी चीज को चाहते हैं, है ना, तो ईगर को क्यूरियस ना लगा के आप लगाइए enthusiastic, right. So eager is something, ठीक है, एंथुजियास्टिक। और guys please make sure you like और सब्सक्राइब दी चैनल, ठीक है, और लाइक द सेशन। चलिए ईगर का मैं लगाऊंगा एंथुजियास्टिक। अप्रेज जो होता है ना, ये अप्रेजल से बना है। अप्रेज करना मतलब जब आपकी चीजों को एस्टिमेट किया जाता है, इसका कोई मतलब तारीफ करने से नहीं है। तो ये हो गया एस्टिमेट। और जो नेक्स्ट आंसर है गाइज वो हमारा है admonishing you. I am admonishing you last time that you know like do not write your message in Hindi. Although अब मैंने थोड़ा कम कर दिया है बोलना, क्योंकि लोग कह रहे थे सर आधा टाइम तो इसी में निकल जाता है, हिंदी में मत लिखो, है ना। तो it is now your responsibility to write your message in English only. तो I am admonishing you last time if I see you writing your message in like Hindi, okay. ये हो गया रेप्रीमांड करना, डांट लगाना, स्कोल्ड करना। चलिए लास्ट के तीन क्वेश्चन हम देख रहे हैं बस अब, और ये है एंटोनिम, है ना। अच्छा ठीक है, सिक्सटी तक कर रहे हैं बस, और आगे नहीं ले रहे। बता दीजिए अट्ठावन से लेके इकसठ तक लास्ट हमारे क्वेश्चन है एंटोनिम के, जल्दी से बता दीजिए, ठीक है। लास्ट हमारे क्वेश्चन है गाइज, ये बता दीजिए क्या है।
जल्दी बताइए, जल्दी। देखो दोस्तों, प्रोफेन लैंग्वेज यूज करना, I have seen lot of people using the profane language. Profane होता है वैसे एक तरीके से ऐसी लैंग्वेज यूज करना जो कि गलत होती है, ठीक है। तो जिसको अगर मैं बोलूं तो एक तरीके से जिसको हम बोल सकते हैं डिसरिस्पेक्टफुल, ठीक है। और प्रोफेन का जो उल्टा हो जाएगा वो हो जाएगा पायस। प्रोफेन का उल्टा क्या हो जाएगा? पायस। प्रोफेन लैंग्वेज होता है अनहोली लैंग्वेज यूज करना, तो प्रोफेन का ऑपोजिट हो जाएगा पायस। इनकॉर्पोरेट होता है इंक्लूड करना, तो उसका जो ऑपोजिट हो जाएगा वो हो जाएगा एक्सक्लूड करना। और इनहिबिशन होता है गाइस किसी के रुकावट डालना, है ना। पैडागॉजी में भी वर्ड है इनहिबिट, यानी किसी चीज को रोकना, ठीक है। तो इसका जो ऑपोजिट होगा वो होगा, एक मिनट रुकिए, मेरे को लगता है इनहिबिट हो गया रोकना, एक्सक्लूड करना हो जाएगा, ठीक है ना। इनहिबिट का क्या सिनोनिम होगा? किसी चीज को रोकना। मैं यार इसको ना फिलहाल एक्सक्लूड लगा रहा हूं, लेकिन मैं इसको एक बार देखूंगा, ठीक है। इस वाले को मैं एक बार क्रॉस चेक कर लूंगा, फिलहाल मैं इसको एक्सक्लूड लगा रहा हूं, ठीक है, ये ध्यान रखिएगा। और गाइस हेराल्ड होता है किसी चीज को डिक्लेयर करना। Narendra Modi heralded from the rampart of the Lal Qila that will be working for the women empowerment, okay, ठीक है। तो Narendra Modi heralded from the rampart of Lal Qila that will be working for the women empowerment, ठीक है ना। तो ये ध्यान रखना। तो हेराल्ड जो है उसका जो ऑपोजिट होगा वो होगा कंसील, ठीक है। हेराल्ड का जो ऑपोजिट होगा वो होगा कंसील। और आज दोस्तों मेरी तरफ से इतना ही था। थैंक यू सो मच जुड़ने के लिए। I hope you enjoyed the previous year, ठीक है, of your exams and you scored really well, okay. So now the Sandeep sir will be taking your class and I don't want to take much of her much of his time. So that is all from my side guys. Thank you so much for coming and joining and giving your time guys. Bye bye. My name is Deepak. So thank you so much for you know supporting, uh, with this you know Mahotsav, and it is coming to an end today. और गाइस आप लोगों ने बहुत सपोर्ट करा, बहुत ज़्यादा, है ना, और क्या कहते हैं, लाइक अपना प्यार दिया बोल सकते हैं। थैंक यू सो मच। और जिन लोगों का भी स्कोर 50 अबव गया है, they all are a very good audience. और even if it is below 50 there is always a next level guys, ये ध्यान रखिए। Even after 50 there is always a next level, okay. चलिए guys, thank you so much. My name is Deepak, bye bye guys, right.